दोस्तों आज हम आपको 1000 साल पहले धर्टी पर पाए जाने वाले सबसे खतारनक जानबर के बारे में बताने जा रहे हैं आपको लगता होगा कि डाइनसर के समय में इस धर्टी पर सिर्फ डाइनसर ही रहा करते थे लेकिन आपको बता दू आपकी ये सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि डाइनसर के समय में इस धर्ती पर और भी खतरनक जानबर रहा करते थे जिनके बार में आप इस वीडियो में जानने वाले हो वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाता हूँ अगर अपने अभी तक हमरे चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो फिर जल्दी ही सब्सक्रेब कर लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त राजू और आप देख रहें एडवेंचर ट्यू साल 2009 में कलंबिया के गुफा में 100 से जादा साबकी कंकल मिले ये सबी कंकल एक जैसे ही थे लेकिन उनमे से एक कंकल बाकी सबके कंकल से काफी बढ़ा थे जिसे आज तक खोजा गया दुनिया के सबसे बढ़ा सब माना जाता है वर्गेनिकों के माने तो ये सब एनाकॉंडा से भी पाच गुना बढ़ा थे अब इस सब की कंकल को एक म्यूजियम में रख दिया गया जाइगेंटो पितेकास हजारों सल पहले एशियम में एक खतानक जनबर रहा करते थे जो आज के जमने के शिंपन जी की तरह ही दिखता था अलाकि इनके जीबस में कम मिलने की वज़े से इनके बार में जादा जानकरी नहीं मिल पाई लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये इनसन का ही एक बरारूप था जो सालों पहले इस धर्टी पर रहा करते थे सारको साचास लगभग करोडों साल पहले ये जनबर हमारे धर्टी पर मौझूद थे साइन्टिस्ट को मिले कंकल की साइस करिब 40 फिट तक लंबा थे जो आज की दिनों में पाई जाने बले मगरमाज से पास बुना बरा है ये जनबर मगरमाज जैसा ही दिखता था और डाइनस्टर का शिकर ये आसानी से कर लेता था दोस्तो अगर आपको बिच्चु से डर लगता है तो आपको भगवान का शुक्रियादा करना चाहिए क्योंकि उन्होंने आपको हजारों सल पहले पैदा नहीं किया क्योंकि उस समय के बिच्चु इंसनों से कई गुना बरा थे कुछ लोग इस जानबर पर विश्वास करते हैं लेकिन कुछ लोग इसको सिर्वेक अफ़वा मानते है ये जानबर करीब 500 साल पहले हमारे दुनिया में रहा करते थे इस जानबर का करीब 100 से ज़्यादा पैर होते है और ये करीब 10 मिट तक लंबा होती है कई लोग इसे दुनिया का सबसे बरा किर्या भी मानते है लेकिन इनके मूँ छोटा होने के बज़े से ये किसी को ज़्यादा नुक्सन नहीं पहुचा पाते दोस्तों आपको इन जानबर में से कौनसी जानबर ज़्यादा खतर नग लगा वो हमें कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताइएगा आर्शा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो फिर लाइक कीजिए और अगर अब हमारे चैनल Adventure Tube पे नए है और आप भी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो पे रूची रखते है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए आज की इस वीडियो में इतना ही फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार